इसे बीच बड़ी कबर कन्नौज से प्रधानमंत्री इंडिया गडिधन के होने वाले प्रधानमंतरी अगरी में ऑप जताते हैं तो वहाँ पर कौन होगा प्रधानमंत्री इसकी लड़ाई हो जाएगे और यह पहले से मिन का क्या सकते हैं कि यहाँ पर फायदा मिलता हुआ या फिर यहाँ पर एक अच्छी कंडीशन में इंडिया गटबंदन दिखता है तो यह लड़ाई जरूर होगी कि पीम फेस कौन होगा पीम कैंडिडेट कौन मान कर चल रही है और इसी बीच एक बड़ी खबर बीका नेर से जह अब ये भी आना शुरू हो गया मेंका कि अब जो फाइनली जीत गए है क्योंकि जितने भी राउंड की काउंटिंग थी वो पूरी हो रही है और जैसे ही कुछ जगों पर ये क्लियर हो जा रहा है कि कौन सा प्रत्याशी जीता वैसे ही निउस 18 सबसे पहले आपको ये भी जीत हासिल कर ली है कि आए इंडिया ये अभी तक जो 44 समय दिखा रहे थे अभी कि तालेस दीपक रंजजन इस वक्त तमारे साथ मोजूद है दीपक रंजन जी जी जो आकड़े आ रहे हैं जो रुज़ान के तस्वीर आप इस वक्त देख रहे हैं और आप क्या कहेंगे आप आपका रियक्शन क्या होगा पहला आप इस वक्त देख रहे हैं जो रुज़ान आ रहा है उसमें इंडिया गड़बंदन जो है हर सीटों पर बड़ी मजबूतिक सा लड़ता हुआ दिख रहा है और खास वर से देखें उत्तर प्रदेश को कि केन की सत्ता का रास्ता जो है उत्तर प्रदेश से योगर कर जाता ह और हमने उत्तर प्रदेश में एंडिया के रत को अगर किसी ने रोकने का काम किया यहां पर तो समाजवादी पार्टी और कॉंगर्स पार्टी ने लेकिन थोड़ी जल्दी नहीं हो गई कि अगर इंडिया गड़बंदन की कहीं से संख्या बलाती है और कहीं सरकार बंती द पॉसमें टै होगा पार्टी इसकी बहुत दिपक जी लेकिन देश में सरकार मनाती तो सपा नजर नहीं आ रही है ऐसे में बहुत जल्दी अगर आप ऐसे पोस्टर लगा देते हैं आप कहरें कि कार्यकरता की भावना है लेकिन इस भावना से खेस भी पहुंच सकती है और आपका बना-बनाय खिल बिगड़ भी सकता है ऐसे नहीं लगता आपको अब क्या यह काई कांटिंग को प्रवाइट कर देगा है जो कांटिंग चल दे कांटिंग को नहीं करेगा लेकिन आपके सही होगी दनों को तो निराश कर सकता है उनके बीच तो थोड़ी से खलल डा सकता है